तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज लेकर आए आपके लिए Evidence Law साक्ष्य विधि के 50 इम्पॉर्टेंट objective question जो आपके लिए और आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं और बहुत इम्पॉर्टेंट भी हैं। दोस्तों इसके एक भी क्वेश्चन मिस मत करना, आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। पहला क्वेश्चन है, आमतौर पर मृत्यु पूर्व बयान साक्ष्य के रूप में स्वीकार है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 20 में, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 25 में, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 32 में, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 39 में। इसका आंसर है सी, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 32 में। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, मृत्यु पूर्व दिए गए बयानों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मृत्यु पूर्व दिए गए बयानों को दोष सिद्ध के एकमात्र आधार के रूप में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। जब तक पुष्टि नहीं हो जाती, मृत्यु पूर्व घोषणाओं को दोष सिद्ध के एकमात्र आधार के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता है। मृत्यु पूर्व घोषणा जो संक्षिप्त है को खारिज कर दिया जाना चाहिए। जब प्रत्यक्षदर्शी पुष्टि करता है कि मृतक घोषणा करने के लिए उपयुक्त स्थिति में नहीं था तो चिकित्सा राय मान्य नहीं हो सकती। इसका उत्तर है डी, जब प्रत्यक्षदर्शी पुष्टि करता है कि मृतक घोषणा करने के लिए उपयुक्त स्थिति में नहीं था तो चिकित्सा राय मान्य नहीं हो सकती। प्रश्न नंबर तीसरा है, निम्नलिखित में से किस मामले में गवाह द्वारा दिया गया साक्ष्य भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 33 के तहत प्रासंगिक नहीं होगा? जब गवाह विदेश में रह रहा हो, जब गवाह मर जाए, जब गवाह ना मिल सके, जब साक्षी कोमा में हो। सॉरी, यहाँ पर गोमा हो गया, यहाँ पर कोमा होगा। इसका उत्तर है ए, जब गवाह विदेश में रह रहा हो। चौथा नंबर क्वेश्चन है, अभियुक्त भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 35 के तहत विचार के लिए एक दस्तावेज प्रस्तुत करना चाहता है। निम्नलिखित में से किस मामले में दस्तावेज अप्रासंगिक हो जाएगा? यदि किसी तथ्य से संबंधित नहीं है, यह किसी प्रासंगिक तथ्य से संबंधित नहीं है, यह सार्वजनिक या अन्य आधिकारिक पुस्तक, रजिस्टर या रिकॉर्ड में की गई प्रविष्ट नहीं है, यह लोक सेवक द्वारा की गई प्रविष्टि नहीं है। इसका उत्तर है सी, यह सार्वजनिक या अन्य आधिकारिक पुस्तक, रजिस्टर या रिकॉर्ड में की गई पुष्टि नहीं है। प्रश्न नंबर पांचवा है, एक पक्ष भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 44 के तहत एक फैसले को रद्द करना चाहता है। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में वह ऐसा कर सकता है? यदि निर्णय किसी वरिष्ठ न्यायालय द्वारा पारित किया गया हो, यदि चुनौती देने वाला व्यक्ति कार्रवाई के लिए अजनबी है, यदि निर्णय घोर लापरवाही का परिणाम था, ये सभी। इसका उत्तर है ए, यदि निर्णय किसी वरिष्ठ न्यायालय द्वारा पारित किया गया हो। छठा नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा 61 के अनुसार दस्तावेजों की सामग्री को प्राथमिक साक्ष्य द्वारा सिद्ध किया जाना चाहिए, दस्तावेजों की सामग्री को द्वितीय साक्ष्य द्वारा सिद्ध किया जाना चाहिए, दस्तावेजों की सामग्री को प्राथमिक और द्वितीयक साक्ष्य दोनों द्वारा सिद्ध किया जाना चाहिए, दस्तावेजों की सामग्री को प्राथमिक या द्वितीयक साक्ष्य द्वारा सिद्ध किया जाना चाहिए। इसका उत्तर है डी, दस्तावेजों की सामग्री को प्राथमिक या द्वितीयक साक्ष्य द्वारा सिद्ध किया जाना चाहिए। प्रश्न नंबर सातवां है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के किस धारा के तहत द्वितीय साक्ष्य की परिभाषा दी गई है? धारा इकसठ, धारा बासठ, धारा तिरसठ, धारा चौंसठ। इसका उत्तर है सी, धारा तिरसठ। आठवां नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की धारा पैंसठ के अनुसार द्वितीय साक्ष्य को कितने असाधारण मामलों में स्वीकार किया जा सकता है? दो, तीन, सात, नौ। इसका उत्तर है सी, सात। प्रश्न नंबर नौवां है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की निम्नलिखित में से कौन सी धारा इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर के प्रमाण के संबंध में प्रावधान देती है? धारा सड़सठ, धारा सड़सठ का ए, धारा सड़सठ का बी, धारा सड़सठ का सी। इसका उत्तर है बी, धारा सड़सठ का ए। प्रश्न नंबर दसवां देखते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी धारा अन्य आधिकारिक दस्तावेजों के प्रमाण से संबंधित है? धारा अठहत्तर, धारा बयासी, धारा इकहत्तर, धारा चौहत्तर। इसका उत्तर है ए, धारा अठहत्तर। प्रश्न नंबर ग्यारहवां है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की निम्नलिखित में से किस धारा को आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 द्वारा संशोधित किया गया है? धारा बत्तीस, धारा पचपन, धारा एक सौ उन्नीस, धारा एक सौ चौबीस। इसका उत्तर है सी, धारा एक सौ उन्नीस।
बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ चौवन के लिए सत्य है? आवश्यकताएँ पूरी होने पर कोई छुट्टी देने के लिए बाध्य है। इस धारा के तहत दलील देने से पहले गवाह को प्रतिकूल घोषित किया जाना चाहिए। न्यायालय इस धारा के तहत स्वतः संज्ञान लेकर छुट्टी दे सकता है। ये सभी। इसका उत्तर है सी, न्यायालय इस धारा के तहत स्वतः संज्ञान लेकर छुट्टी दे सकता है। तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ अड़तालीस के तहत निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न उचित है? यदि आरोपण समय से दूर के मामलों को संदर्भित करता है, यदि आरोप ऐसे मामलों को संदर्भित करता है कि इसकी सच्चाई गवाह की विश्वसनीयता को प्रभावित नहीं करती, यदि वह ऐसी प्रकृति के हैं कि आरोपी की सच्चाई की विश्वसनीयता को छुट्टी है, आरोपण के महत्व और साक्ष्य के महत्व के बीच बहुत अधिक असमानता है। इसका उत्तर है सी, यदि वह ऐसी प्रकृति के हैं कि आरोपी की सच्चाई की विश्वसनीयता को छुट्टी है। प्रश्न नंबर चौदहवां है, दस्तावेज प्रस्तुत करने के लिए बुलाया गया व्यक्ति जब तक उसे गवाह के रूप में नहीं बुलाया जाता तब तक वह मामले में गवाह नहीं बनता। स्वचालित रूप से मामले में गवाह बन जाता है। स्वचालित रूप से मामले में एक प्रतिकूल गवाह बन जाता है। गवाह के रूप में बुलाए बिना जिरह की जा सकती है। इसका उत्तर है ए, जब तक उसे गवाह के रूप में नहीं बुलाया जाता तब तक वह मामले में गवाह नहीं बनता। प्रश्न नंबर पंद्रहवा है, पुलिस के समक्ष दिए गए पिछले बयानों के बारे में गवाह जिरह के दौरान लगभग सभी विरोधाभास या चूक रिकॉर्ड पर लाई गई जो पुलिस के सामने दिए गए बयानों के अंश थे जिन्हें अदालत के सामने पेश नहीं किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मामले पर लागू होगा? भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ अड़तालीस के तहत गवाह की विश्वसनीयता पर दोष लगाया गया है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ पैंतालीस के तहत गवाह की विश्वसनीयता पर दोष लगाया गया है। गवाह की विश्वसनीयता पर महाभियोग नहीं लगाया गया है क्योंकि विरोधाभासों पर भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ पैंतालीस के तहत विचार नहीं किया गया था। गवाह की विश्वसनीयता पर महाभियोग नहीं लगाया गया है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ चौवन के तहत सुरक्षा लागू होगी। इसका उत्तर है सी, गवाह की विश्वसनीयता पर महाभियोग नहीं लगाया गया है क्योंकि विरोधाभासों पर भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ पैंतालीस के तहत विचार नहीं किया गया था। प्रश्न सोलहवां है, किसी गवाह के मुख्य रूप से पूछताछ के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? प्रमुख प्रश्नों का उपयोग किया जा सकता है।
यह केवल प्रासंगिक तथ्यों से संबंधित होना चाहिए, यह केवल प्रश्नगत तथ्य से संबंधित होना चाहिए, ये सभी। इसका उत्तर है बी, यह केवल प्रासंगिक तथ्यों से संबंधित होना चाहिए। प्रश्न नंबर सत्रहवां है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की कौन सी धारा आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 द्वारा जोड़ी गई थी? धारा तिरपन, धारा तिरपन का ए, धारा एक सौ उन्नीस, धारा एक सौ उन्नीस का ए। इसका उत्तर है बी, धारा तिरपन का ए। अठारहवां नंबर क्वेश्चन है, एक स्वीकारोक्ति किसी सिविल मामले में प्रासंगिक नहीं है यदि वह एक प्रवेश के रूप में अन्यथा प्रासंगिक किसी प्राधिकारी व्यक्ति की ओर से कार्यवाही उन परिस्थितियों में बनाया गया है जिनसे अदालत यह निष्कर्ष निकाल सकती है कि पक्षकार एक साथ सहमत हुए हैं कि इसका सच नहीं दिया जाना चाहिए। किसी वकील, वकील या वकील द्वारा बनाया गया हो। इसका उत्तर है सी, उन परिस्थितियों में बनाया गया है जिनसे अदालत यह निष्कर्ष निकाल सकती है कि पक्षकार एक साथ सहमत हुए हैं कि इसका सच नहीं दिया जाना चाहिए। प्रश्न नंबर उन्नीसवां है, आमतौर पर बिक्री के लिए पेश की जाने वाली किसी पुस्तक में व्यक्त विशेषज्ञ की राय को ऐसी पुस्तक के उत्पादक से साबित नहीं किया जा सकता है यदि लेखक मर गया है, इसका लेखक नहीं मिल सका, यदि लेखक साथ देने में असमर्थ हो गया हो, यदि लेखक छुट्टियों पर विदेश गया हो। इसका उत्तर है डी, यदि लेखक छुट्टियों पर विदेश गया हो। प्रश्न नंबर बीसवां है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी धारा समुद्री सीमा शुल्क अधिनियम की धारा एक सौ इकहत्तर ए के तहत शक्ति का प्रयोग करने वाले सीमा शुल्क अधिकारी द्वारा पूछताछ पर लागू नहीं होती है? धारा 130, धारा 132, धारा 133, धारा 134। इसका उत्तर है बी, धारा 132। इस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुभाग वह विधि निर्धारित करता है इसके द्वारा हस्ताक्षर सिद्ध किया जा सकता है? धारा 45 भारतीय साक्ष्य अधिनियम, धारा 46 भारतीय साक्ष्य अधिनियम, धारा 47 भारतीय साक्ष्य अधिनियम, दोनों ए और बी। इसका उत्तर है डी, दोनों ए और बी। 22 नंबर क्वेश्चन है, प्रवेश के प्रभावों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? एक स्वीकारोक्ति मामले में साक्ष्य का एक महत्वपूर्ण टुकड़ा है और इस कारण से इसमें शामिल तथ्यों की सच्चाई को साबित करने के लिए इस पर भरोसा किया जा सकता है।
एक स्वीकारोक्ति का प्रभाव यह होता है कि इसके विपरीत साबित करने की जिम्मेदारी उसे पक्ष पर डाल दी जाती है जिसके खिलाफ यह प्रस्तुत किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप यह ऐसे पक्ष पर इसे स्पष्ट करने का अनिवार्य कर्तव्य डालता है। संतोषजनक स्पष्टीकरण के अभाव में इसे सत्य मान लिया जाता है। सी नंबर है, एक स्वीकारोक्ति सक्षम होने के लिए और ऊपर उल्लिखित मूल्य और प्रभाव रखने के लिए स्पष्ट, निश्चित और निश्चित होनी चाहिए और अस्पष्ट नहीं सत्य होने के लिए अस्पष्ट होनी चाहिए। वे सभी। इसका उत्तर है डी, उपयुक्त में से सभी। तेईस नंबर क्वेश्चन है, एक प्रमाणित गवाह है वह व्यक्ति जो पार्टी या पार्टियों के अनुरोध पर इसे साबित करने या पहचानने के प्रयोजनों के लिए किसी दस्तावेज पर अपना नाम हस्ताक्षर करता है। एक गवाह जिसने दस्तावेज को प्रमाणित किया है। दोनों ए और बी, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है सी, दोनों ए और बी। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, ए जानबूझकर और गलत तरीके से बी को यह विश्वास दिलाता है कि कुछ भूमि ए की है और इस तरह बी को इसे खरीदने और इसके लिए भुगतान करने के लिए प्रेरित करता है। भूमि बाद में ए की संपत्ति बन जाती है और ए इस आधार पर बिक्री को रद्द करना चाहता है कि बिक्री के समय उसके पास कोई स्वामित्व नहीं था। धारा 115 भारतीय साक्ष्य नियम लागू करना। उसे उपाधि की अपनी चाहत साबित करने की अनुमति दी जानी चाहिए। उसे उपाधि की अपनी इच्छा साबित करने की अनुमति दी जा सकती है। उसे उपाधि की अपनी चाहत साबित करने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है सी, उसे उपाधि की अपनी चाहत साबित करने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, इस प्रकार स्वीकार्य साक्ष्य वह हैं जो हैं प्रासंगिक कानून या अभ्यास से किसी भी नियम से बाहर नहीं, या तो ए या बी, दोनों ए और बी। इसका उत्तर है डी, दोनों ए और बी। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, ए पर कोलकाता में उसके द्वारा किए गए अपराध का आरोप है। वह स्वयं द्वारा लिखा गया और उस दिन लाहौर में दिनांकित एक पत्र प्रस्तुत करता है जिस पर उस दिन का लाहौर पोस्ट चिन्ह अंकित है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 21 को लागू करने पर निम्नलिखित में से क्या संभव है? पत्र की तारीख में विवरण स्वीकार नहीं है। पत्र की तारीख में विवरण स्वीकार है। पत्र की तारीख में विवरण स्वीकार है क्योंकि यदि ए मर गया होता तो यह धारा बत्तीस खंड के सेकंड के तहत स्वीकार होता।
पत्र का विवरण गलत है। इसका उत्तर है सी, पत्र की तारीख में विवरण स्वीकार है क्योंकि यदि ए मर गया होता तो यह खंड धारा बत्तीस खंड सेकंड के तहत स्वीकार्य होता। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, ए दंगे के लिए थक गया है और यह साबित हो गया है कि उसने भीड़ का नेतृत्व किया है। धारा नाइन भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू करना। भीड़ की चीखें प्रासंगिक हैं क्योंकि यह लेन देन की प्रकृति की व्याख्या नहीं करती है। भीड़ की चीखें लेन देन की प्रकृति की व्याख्या के रूप में प्रासंगिक है। या तो ए या तो बी, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है बी, भीड़ की चीखें लेन देन की प्रकृति की व्याख्या के रूप में प्रासंगिक है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, एक मूर्तिकार बी को सभी मॉडल बेचने के लिए सहमत है। ए के पास मॉडल और मॉडलिंग उपकरण दोनों हैं। धारा अट्ठानवे भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू करना। यह दिखाने के लिए सबूत नहीं दिया जा सकता कि वह क्या बेचना चाहता था। यह दिखाने के लिए सबूत देने की ज़रूरत नहीं है कि वह क्या बेचना चाहता था। यह दिखाने के लिए साक्ष्य दिया जा सकता है कि वह क्या बेचना चाहता था। इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है सी, यह देखने के लिए साक्ष्य दिया जा सकता है कि वह क्या बेचना चाहता था। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, मोनजावरी रजिस्टर में प्रविष्ट निम्नलिखित के तहत स्वीकार्य है। धारा बत्तीस भारतीय साक्ष्य अधिनियम, धारा पैंतीस, धारा सैंतीस, धारा उनतालीस। इसका उत्तर है बी, धारा पैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस नंबर क्वेश्चन है, धारा चौवन भारतीय साक्ष्य अधिनियम के तहत आपराधिक मामलों में यह साबित करने के लिए प्रतिवादी ने आरोपित अपराध किया है। सबूत नहीं दिया जा सकता है कि वह की समुदाय में बहुत खराब प्रतिष्ठा थी, कि उसी प्रकार का अपराध करने की प्रवृत्ति है, के पास ऐसे स्वभाव को प्रदर्शित करने वाले किसी अन्य अवसर पर समान वर्ग के विशेष कार्य नहीं थे। वे सभी। इसका उत्तर है डी, वे सभी। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मामले में अदालत ने यह माना कि एक पक्ष जो गवाह को अदालत में पेश करता है उन्हें सच्चाई के गवाह के रूप में पेश करता है और सिर्फ इसलिए कि उनके बयानों के कुछ हिस्से उन्हें पेश करने वाली पार्टी के अनुकूल नहीं हैं, उन्हें पक्षपाती गवाह के रूप में निंदा नहीं की जा सकती है। गयासुद्दीन खान बनाम बिहार राज्य, लेखराज बनाम गुजरात राज्य, गुलाब चंद गनभीरामल बनाम कुंडीलाल गोविंदराम, सिद्दीका बनाम नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो। इसका उत्तर है सी, गुलाबचंद गनभीरामल बनाम कुंडीलाल गोविंदराम।
बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, घरेलू न्यायाधिकरणों और विभागीय जांचों की निम्नलिखित में से किस कार्रवाई में भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू नहीं होता है? विभागीय जांच करते अधिकारी, विभागीय कार्यवाही, अनुशासनात्मक कार्रवाई, न्यायाधिकरण, वे सभी। इसका उत्तर है डी, वे सभी। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा तैंतीस का प्रावधान एक न केवल संपत्ति में निजता और स्वामित्व के उत्तराधिकार के मामले को कवर करता है, बल्कि ऐसे मामलों को भी शामिल करता है जहां निम्नलिखित में से कौन सी शर्तें पूरी होती हैं। दूसरी कार्रवाई में संबंधित पक्ष का हित पहली कार्रवाई का विषय है और यह पहली कार्रवाई के संबंधित पक्ष के हित के अनुरूप है और इसके प्रतिकूल नहीं है। पहली कार्रवाई में संबंधित विशेष प्रश्न के दिए जाने वाले उत्तर में दोनों की रुचि समान है, या तो ए या तो बी, दोनों ए और बी। इसका उत्तर है डी, दोनों ए और बी। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, एक ही लेन देन का हिस्सा बनने वाले तथ्यों की प्रासंगिकता को भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्नलिखित में से किस धारा के तहत निपटाया जाता है? धारा चार, धारा छः, धारा दस, धारा आठ। इसका उत्तर है बी, धारा छः। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 132 किसी व्यक्ति द्वारा जांच के दौरान दिए गए बयान पर लागू नहीं होती है। धारा एक सौ उनसठ सी आर पी सी, धारा एक सौ इकसठ सी आर पी सी, धारा एक सौ तिरसठ सी आर पी सी, धारा एक सौ छियासठ सी आर पी सी। इसका उत्तर है बी, धारा एक सौ इकसठ सी आर पी सी। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा इकतीस घोषित करती है कि स्वीकारोक्ति स्वीकृत मामलों का निर्णायक प्रमाण नहीं है, लेकिन वे निबंध के रूप में कार्य कर सकते हैं। जब तक प्रवेश संविदात्मक नहीं होते हैं या जब तक वे निबंध का गठन नहीं करते हैं तब तक वह निर्णायक नहीं होते, बल्कि खुले खंडन या स्पष्टीकरण होते हैं। या तो ए या तो बी, दोनों ए और बी। इसका उत्तर है डी, दोनों ए और बी। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, धारा पैंसठ भारतीय साक्ष्य अधिनियम निम्नलिखित में से किस स्थिति में द्वितीय साक्ष्य दिया जा सकता है? जब मूल दिखाया जाता है या उस व्यक्ति के कब्जे और शक्ति में दिखाई देता है जिसके खिलाफ दस्तावेज को साबित करने की मांग की जाती है। जब यह किसी ऐसे व्यक्ति के कब्जे या शक्ति में हो जो पहुंच से बाहर हो या न्यायालय की प्रक्रिया के अधीन न हो। जब यह किसी ऐसे व्यक्ति के कब्जे में है जो इसे पेश करने के लिए कानूनी रूप से बाध्य है, लेकिन भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा छाछठ में उल्लेखित नोटिस के बाद भी वह इसे पेश करने में विफल रहता है। वे सभी। इसका उत्तर है डी, उपरोक्त में से सभी।
अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, एलबी का बचाव सर्वोच्चतम है क्योंकि जब मृतका की हत्या हुई तो यदि आरोपी वहाँ नहीं था, नहीं होता तो वह उसकी हत्या नहीं कर पाता। एक बार अन्यत्र बच निकलने की दलील देने के बाद अभियोजन पक्ष के कोई अन्य बचाव खुला नहीं है। यह अभियुक्त के लिए किसी अन्य बचाव की गुंजाइश नहीं छोड़ता है। इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है ए, जब मृतका की हत्या हुई तो यदि आरोपी वहाँ नहीं होता तो वह उसकी हत्या नहीं कर पाता। उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, रामपुर टी स्टेट नामक कंपनी को एक विलेख द्वारा बेचा जाता है जिसमें बेची गई संपत्ति का नक्शा शामिल होता है। धारा बानवे भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू करना। तथ्य यह है कि नक्शे में शामिल नहीं की गई भूमि को हमेशा संपत्ति का हिस्सा माना जाता था और इसे विलेख द्वारा पारित किया जाना था, इसे साबित करने की आवश्यकता नहीं है। तथ्य यह है कि मानचित्र में शामिल नहीं की गई भूमि को हमेशा संपत्ति का हिस्सा माना जाता था और विलेख द्वारा पारित किया जाना अप्रासंगिक है। तथ्य है कि नक्शे में शामिल नहीं की गई भूमि को हमेशा संपत्ति का हिस्सा माना जाता था और इसे विलेख द्वारा पारित किया जाना था, यह साबित नहीं किया जा सकता है। इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है सी। तथ्य है कि नक्शे में शामिल नहीं की गई भूमि को हमेशा संपत्ति का हिस्सा माना जाता था और इसे विलेख द्वारा पारित किया जाना था, यह साबित नहीं किया जा सकता है। चालीस नंबर क्वेश्चन है, थाने में रखी हुई आरोपी व्यक्ति की हिस्ट्री शीट किसी पुरुष का चरित्र नहीं है क्योंकि यह इस पर आधारित है। दृढ़ विश्वास, अफवाह, जांच, इनमें से कोई नहीं। अफवाह, इसका उत्तर है बी, अफवाह। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, वह सिद्धांत जिस पर मृत्यु पूर्व बयान को साक्ष्य में स्वीकार किया जाता है कानूनी कहावत में दर्शाया गया है। निमो मोरिटुरस प्रोसुमितुर मेटिरी लेक्स फोरी रेस जुडिका, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है ए, निमो मोरिटुरस प्रोसुमितुर मेटिरी। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा चौवालीस के सिद्धांतों को निम्नलिखित में से किस तक विस्तारित नहीं किया जा सकता है? गलत बयानी या अनुचित प्रभाव, धोखाधड़ी, टक्कर, वे सभी। इसका उत्तर है ए, गलत बयानी या अनुचित प्रभाव। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, धारा पंद्रह भारतीय साक्ष्य अधिनियम में निर्धारित समान सिद्धांत के एक विशेष अनुप्रयोग से संबंधित है। धारा सात, धारा दस, धारा बारह, धारा चौदह। इसका उत्तर है डी, धारा चौदह, भारतीय साक्ष्य अधिनियम। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, प्रश्न यह है कि क्या ए ने बी को जहर दिया है? भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा छः को लागू करते हुए निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य प्रासंगिक हो सकता है? जिस स्थान पर हत्या की गई थी उस स्थान पर या उसके आसपास संघर्ष से बने निशान। जहर के लक्षणों से पहले बी के स्वास्थ्य की स्थिति और बी की आदतें जो ए को ज्ञात थी, जिससे जहर देने का अवसर मिला। तथ्य यह है कि जहर देने से कुछ समय पहले बी अपने पास पैसे लेकर एक मेले में गया था और उसने ऐसे तीसरे व्यक्ति को दिखाया या इस तथ्य का उल्लेख किया कि उसके पास यह था। इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है बी। जहर के लक्षणों से पहले बी के स्वास्थ्य की स्थिति और बी की आदतें जो एक को ज्ञात थी, जिससे जहर देने का अवसर मिला। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, विबंधन के सिद्धांत को लागू करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्त पूरी होनी चाहिए? एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति का प्रतिनिधित्व, दूसरे ने उक्त अभ्यावेदन पर कार्रवाई की होगी, ऐसा व्यक्ति उस व्यक्ति के हित के लिए हानिकारक होगा जिसे प्रतिनिधित्व दिया गया है, वे सभी। इसका उत्तर है डी, वे सभी। छियालीस नंबर क्वेश्चन, निष्पादन की स्वीकृति से आप क्या समझते हैं? इसका तात्पर्य केवल हस्ताक्षर की स्वीकृति से है। इसका मतलब कानून के अनुसार केवल दो गवाहों द्वारा हस्ताक्षर का वैध सत्यापन है, दोनों ए और बी, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है डी, इनमें से कोई नहीं। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, धारा बयासी भारतीय साक्ष्य अधिनियम के तहत न्यायालय को यह मानना चाहिए कि मुहर या मोहर या हस्ताक्षर असली है। दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने वाले व्यक्ति के पास उस समय जब उसने हस्ताक्षर किया था, न्यायिक या आधिकारिक चरित्र का दावा किया गया था। दोनों ए और बी, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है सी, दोनों ए और बी। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, अपमानजनक चरित्र से आप क्या समझते हैं? मानहानि का गठन या युक्त होना, प्रशंसा का गठन या युक्त, प्रशस्ति का गठन या युक्त होना, इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है ए, मानहानि का गठन या युक्त होना। उनचास नंबर क्वेश्चन है, मृत्यु पूर्व बयान का स्वीकार होना मजिस्ट्रेट के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए, पुलिस अधिकारी के समक्ष किया जाना चाहिए, किसी डॉक्टर या निजी व्यक्ति समक्ष किया जाना चाहिए, या तो मजिस्ट्रेट या पुलिस अधिकारी या डॉक्टर या किसी निजी व्यक्ति के समक्ष किया जा सकता है। इसका उत्तर है डी, या तो मजिस्ट्रेट या पुलिस अधिकारी या डॉक्टर या किसी निजी व्यक्ति के समक्ष किया जा सकता है मृत्यु पूर्व बयान का स्वीकार होना। पचास नंबर और लास्टवां क्वेश्चन है, व्यवसाय के दौरान घोषणाएँ स्वीकार हैं। साक्ष्य अधिनियम की धारा बत्तीस के एक, धारा बत्तीस के दो, धारा बत्तीस के चार, धारा बत्तीस के सात। इसका उत्तर है बी, साक्ष्य अधिनियम की धारा बत्तीस के सेकंड के तहत व्यवसाय के दौरान घोषणाएं स्वीकार्य हैं। तो दोस्तों ये थे पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे और आपको काफ़ी नॉलेज मिली होगी और आपका रिवीजन हुआ होगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ज़रूर पढ़िए, इसका बार बार रिवीजन करिए। हम नेक्स्ट पार्ट इसका लाएंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट। कमेंट करके बताइए अगर आपका कोई क्वेश्चन है। जय हिंद, जय भारत।